हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे कि हम React में typing effect कैसे बना सकते हैं। आपने बहुत सारी वेबसाइट्स में ये वाला इफेक्ट देखा होगा, जैसे ये जो स्ट्रिंग है या टेक्स्ट है वो बार बार खुद ब खुद इरेज हो रहा है और दोबारा से टाइप हो रहा है। तो हम देखेंगे इस इफ़ेक्ट को हम कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक सिंपल सी एप्लीकेशन ले ली हुई है, ठीक है। वो एप्लीकेशन ये है, इसके अंदर अभी ये स्टैटिक अभी चेंज नहीं हो रहा। हम देखेंगे इसको कैसे लगाना है। और इसके बाद में इसके लिए जो हम पैकेज यूज़ करेंगे वो है हमारे पास में React typed, ठीक है। हम सबसे पहले तो इसको अपनी एप्लीकेशन के अंदर में इंस्टॉल कर लेते हैं। और इसको इंस्टॉल होने देते हैं। तो मैं आपको तब तक ये बता देता हूँ, ये हैं स्ट्रिंग्स जो मैंने रेंडर करवानी है बार बार। एक तो यहाँ पे ये जो है I am, ये तो सेम ही रहेगा, बट इसके आगे का हर बार चेंज होगा। जैसे पहली बार आएगा I am Suman Kumar, दूसरी बार hello I am a full stack developer, तीसरी बार a content creator sorry on YouTube, और चौथा आएगा अ क्रिकेट फ़ैन। ऐसे आप और भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो आ, हमारे पास में जो पैकेज है वो तो इंस्टॉल हो गया, और अभी हम इसको इंपोर्ट कर लेते हैं, typed फ्रॉम React typed, ठीक है। ये हो गया। अभी इसके लिए जो हमने कोड लिखना है वो है ये जो हमारी स्ट्रिंग है I am, इसके आगे मैं एक स्पेस दे देता हूँ, ठीक है। और इसको मैं निचली लाइन में ले जाता हूँ, और यहाँ पे मैं जो मेरे पास में टाइप्ड का कंपोनेंट है, ठीक है, उसको कॉल कर लेता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर मैं जो आ, सबसे पहला पैरामीटर मैं डालूंगा वो है स्ट्रिंग्स। जो भी स्ट्रिंग्स चेंज करनी है, जैसे ये वाली है मेरे पास में, तो मैं इनको डाल देता हूँ, ठीक है। और इसको मैं हटा देता हूँ, ये जो आ, मैंने स्टैटिक लिखा हुआ था। और इसके साथ में जो दूसरी चीज़ मैंने पहले इसी को टेस्ट कर लेते हैं कि ये आ, कुछ डिफरेंस बनाता है कि नहीं बनाता, ठीक है। तो ये जो हमने अभी भी डाला था, अब देखेंगे कि ये चलने तो लग पड़ा, बट स्पीड थोड़ी ज़्यादा ही मतलब तेज़ है, और ये एक पॉइंट मतलब एक बार रेंडर करके ये खुद ब खुद ही स्टॉप हो जा रहा है, ठीक है। तो हम इसके लिए थोड़े से चेंजेस करेंगे, चेंजेस इन द सेंस कि कुछ uh, इसमें कीज़ ऐड करेंगे। जैसे सबसे पहले टाइप स्पीड, टाइपिंग की स्पीड हमें कितनी रखनी है, जैसे मैं कर देता हूँ इसको सिक्सटी, ठीक है। और अभी आप देखेंगे तो आपको डिफरेंस नज़र आ जाएगा, ठीक है। अभी दूसरा हम करते हैं बैक बैक स्पीड, मतलब जो वो इरेज होगा उसकी स्पीड, तो इसको मैं रख देता हूँ फिफ्टी, ठीक है। तो आप देखेंगे कि अभी धीरे धीरे ये चल रहा है और धीरे धीरे ये मतलब इरेज हो रहा है। और इसमें भी ये है कि थोड़ी देर के बाद में ये जब सारी स्ट्रिंग्स रेंडर होगी तो ये रुक गया, अभी ये अगला नहीं रेंडर करेगा। तो इसके लिए एक और की इसमें ऐड करते हैं जिसका नाम है लूप। जैसे आप इसको करेंगे तो ये अब लूप में चलता रहेगा। जैसे अभी हमारे पास में तीसरी स्ट्रिंग आ गई, चौथी आ गई और फिर से ये दोबारा से स्टार्ट हो गया। तो typing effect के लिए इतना ही था छोटा सा tutorial. अगर कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो आप आ, comment कर सकते हैं वीडियो पे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। Thank you.